हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं बजरंगी लाल, आप देख रहे हैं Bajrangi lal UP PCL। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, CITS प्रवेश प्रक्रिया, आईटीआई और पॉलिटेक्निक डिप्लोमा वालों के लिए आवश्यक कोर्स। हाँ, ये कोर्स आईटीआई और पॉलिटेक्निक डिप्लोमा वालों के लिए आवश्यक कोर्स है। इस कोर्स के क्या-क्या फ़ायदे हैं, कैसे इस कोर्स में एडमिशन लिया जाता है, कहाँ-कहाँ ये कोर्स होता है और कितने वर्ष का है, ये सब जानकारी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। CTI क्या है, बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न था मेरे से कमेंट बॉक्स में और बाई कॉल पूछते थे कि CTI में सर एडमिशन कैसे होते हैं, क्या सिखाया जाता है इसमें और CTI करने के बाद फिर क्या फ़ायदे होते हैं। ठीक है, यहाँ पर CITS लिखा है, मैं CTI बोल रहा हूँ तो इसका short form C T I, CITS को ही CTI कहा जाता है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और CITS की फुल फॉर्म बोलें तो CITS की फुल फॉर्म है क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम, चलिए चलते हैं अगली स्लाइड पे। ठीक है, ये फुल फॉर्म की बात की गई थी तो मैंने फुल फॉर्म बता दी। अच्छा, यहाँ पर कर कौन सकता है, कौन कर सकता है CITS? ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं रहेगी, छोटी वीडियो के माध्यम से ही मैं आप सब आपको सारी चीज़ें बता दूंगा। फिर इसके बेनिफिट भी बता दूंगा कि CITS करने से आपको कितने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। कौन कर सकता है, यहाँ पर प्रश्न बना रखा है मैंने, ये पीपीटी तैयार करने में काफ़ी समय लगा है। तो इसके लिए शैक्षिक योग्यता जो है वो है आईटीआई या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा। ठीक है, मतलब ज़रूरी ये मत समझ लीजिएगा कि आईटीआई और पॉलिटेक्निक दोनों पास होने चाहिए, इनमें से कोई एक चाहें तो आप पॉलिटेक्निक पास हों, पॉलिटेक्निक थ्री थ्री वर्षीय डिप्लोमा, तीन साल का डिप्लोमा होता है पॉलिटेक्निक, जिसको हम जीटीआई भी कहते हैं, या फिर आईटीआई पास हों, दो ईयर का डिप्लोमा, मतलब आईटीआई दो साल का कोर्स किए हों या फिर कोई एक साल वाला कोर्स हो, तब भी उनकी कुछ ट्रेडें हैं, उन ट्रेडें ट्रेड्स भी जो है कि CITS कर सकते हैं। बीटेक, जिन्होंने बीटेक कर रखा है वो भी CITS कर सकते हैं। ठीक है, प्रवेश कैसे होता है, तो प्रवेश प्रवेश परीक्षा के द्वारा होता है, एंट्रेंस एग्जाम होता है। ये मत सोचिएगा जैसे आईटीआई में, यूपी में आईटीआई में क्या होता है कि अब यूपी में आईटीआई में मेरिट बेस पे सिलेक्शन हो जाता है, तो इस पे मेरिट बेस पे सिलेक्शन नहीं होता है भाई। और इसीलिए इसमें क्या है, आ, मतलब काबिल बच्चे जाते हैं, जिनको नॉलेज होती है वो बच्चे नहीं जा पाते हैं। जो मेरिट तो आ गई है, अब कैसे आई है मेरिट ये तो आप शिक्षा व्यवस्था जानते ही हैं, पर आता जाता उनसे कुछ नहीं है, तो वो जब एंट्रेंस क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो फिर एडमिशन होगा कैसे? तो उन्हीं बच्चों का एडमिशन होता है जो एंट्रेंस क्वालिफाई कर पाते हैं, मतलब प्रवेश परीक्षा पास कर पाते हैं। ठीक है, प्रवेश परीक्षा में कितने प्रश्न होते हैं? तो सौ प्रश्न होते हैं, पच्चीस प्रश्न ट्रेड से संबंधित होते हैं। ट्रेड मतलब अगर आप अगर आप इलेक्ट्रीशियन से हैं तो पचहत्तर जो प्रश्न होंगे, सॉरी पचहत्तर प्रश्न ट्रेड से संबंधित होंगे। मतलब अगर आप इलेक्ट्रीशियन से हैं तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के आईटीआई लेवल के प्रश्न पूछे जाएंगे। ये नहीं है आपने बीटेक शैक्षिक योग्यता से फार्म भरा है तो बीटेक के प्रश्न पूछे जाएँ, नहीं, आईटीआई लेवल के प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे आप पॉलिटेक्निक डिप्लोमा करके इसका फार्म भर दिए हैं और फिर पेपर जो आपका आएगा वो आईटीआई के लेवल से पेपर आएगा, ठीक है। पच्चीस प्रश्न मैथ और रीजनिंग के होंगे। मैथ के वही नॉर्मल चैप्टर मैथ के होंगे जो मैथ में पूछे जाते हैं, काम समय, चाल समय, सिंप्लीफिकेशन, साधारण ब्याज, ये। और वैसे ही रीजनिंग के भी वही चैप्टर होंगे, ज़्यादा खास इतनी टफ रीजनिंग नहीं होगी क्योंकि प्रवेश परीक्षा है, ठीक है। तो तैयारी के लिए आप यूथ की कोई बुक ले सकते हैं। कैसे करेंगे तैयारी ये पूछेंगे आप, यूथ की आईटीआई लेवल की बुक ले लीजिएगा, उससे ऑब्जेक्टिव की तैयारी कर लीजिएगा। और मैथ और रीजनिंग के लिए तो आप तैयारी उतनी कर ही रहे होंगे। जो कंपटीशन में उतरता है बच्चा मैथ और रीजनिंग की तैयारी करता ही है, ठीक है। बाकी मैं आपको ये बता देता हूँ, देखो अभी आप कहेंगे कि इसके फॉर्म कब तक हैं, तो पंद्रह तारीख इसकी लास्ट डेट है, तेरह तारीख, तेरह सात, तेरह सात दो हज़ार चौबीस। ये वीडियो आपको मिलेगा दस तारीख को, दस जुलाई को ये वीडियो मैं आपको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो तेरह तारीख तक इसकी लास्ट डेट है, बोले तो चार दिन है, दस, ग्यारह, बारह और तेरह, चार दिन में आप इस फार्म को भर सकते हैं। कोई भी इसमें एक्स्ट्रा कागज़ नहीं लगता है कि वो कागज़ बन के आएगा तब हमारा फार्म भर जाएगा। और साइट भी ठीक ठाक चलती है। साइट भी मैं आपको बता देता हूँ कौन सी साइट है, कितने कॉलेज गवर्नमेंट हैं जहाँ से CITS कर सकते हैं, ठीक है, और कौन कौन से कॉलेज बेस्ट हैं जहाँ से पढ़ने के बाद फिर आपको ऐसे समझिए जॉब हो ही जाएगी। मतलब सत्तर से अस्सी परसेंट चांसेस रहते रहते हैं कि अगर आपने अच्छे से CITS किया है और वैकेंसी गवर्नमेंट ने ठीक ठाक दे दी तो आपकी जॉब होनी ही होनी है, ठीक है। इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। ये जहाँ से मैंने CITS किया है, कानपुर कैंपस का फ़ोटो है ये, ठीक है। अब मैं इसकी साइड आपको बता देता हूँ कितने कॉलेज हैं पूरे भारत में गवर्नमेंट कॉलेज या गवर्नमेंट कैंपस जहाँ से CITS होता है, ठीक है। हाँ देखो ये अजाजुल भाई हैं, बताता हूँ मैं अभी आपको। आप कह रहे होंगे कि कॉलेज नहीं बताई, उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये लाइब्रेरी का फ़ोटो, हमारी लाइब्रेरी है, वहाँ का फ़ोटो है। ये अजाजुल भाई हैं, अजाजुल भाई वही हैं जिनका अभी लेटेस्ट कुछ दिन पहले ये वाला मतलब ये अभी UPPCL में सेलेक्ट हुए हैं एज ए टेक्नीशियन, और मैं तो पहले से ही सेलेक्ट हूँ। ये वाला आपने वीडियो ज़रूर देखा होगा, है ना। तो ये वही भाई है, ये तो मैं हूँ, लाइब्रेरी का फ़ोटो। ये विजय भाई है जो अभी बी एस उसमें बी आर ओ में सेलेक्टेड हैं, ठीक है। तो और देखो ये होली का फ़ोटो है, इसमें जितने हम लोग हैं सभी लोग सेलेक्टेड हैं सिवाय एक के। ये भाई साहब इनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है, ये अभी सेलेक्ट हुए हैं या नहीं हुए हैं कुछ नहीं कह सकते। ये दोस्त हैं हमारे ही साथ ट्रांसमिशन में पोस्टेड हैं, ये जेई हैं और ये रेलवे में हैं, ये भी रेलवे में हैं और मैं आपके साथ हूँ। तो आप कह रहे होंगे कि आप लगे हुए का फ़ोटो दिखा रहे हैं, नहीं जो लगे हैं उनका फ़ोटो, तो वो लोग भी सब इतनी मेहनत पे लगे हैं कि जल्दी वैकेंसी आएगी तो हो जाएगा। ज़्यादातर मतलब आउट ऑफ टेन सिक्स टू सेवन लोगों की जॉब हो चुकी है, क्योंकि वहाँ पर एंट्रेंस निकाल के ही बच्चे पहुँचते हैं और वहाँ का मतलब माहौल इतना बढ़िया है कि आप तैयारी करते रहिए। मतलब आपको तैयारी के लिए मोटिवेट किया जाएगा। ऐसा है कि हॉस्टल में जब आप रहते हैं तो दस कम मतलब अगर बीस कमरे हैं तो बीस कमरे में एक दो कमरा ऐसा होगा जिसका बच्चा तैयारी नहीं कर रहा हो, बाकी सब लोग तैयारी करेंगे। तो जहाँ बाकी आपके घर में ही या मतलब आपके साथ में रहने वाले दस लड़के अगर पढ़ रहे हों और आप बिना किताब के ऐसे ही बैठे हों तो आपको बुरा लगेगा कि यार ये क्यों पढ़ रहे हैं, मुझे भी पढ़ना चाहिए। तो वो वाला माहौल है वहाँ पर। जब तक हम वहाँ पढ़ते थे तब तक तो ये माहौल था और अब भी मुझे उम्मीद है कि पूरी माहौल वहाँ पे यही होगा। ये मैं कानपुर कैंपस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और फीस भी ज़्यादा नहीं है। फ़ीस गवर्नमेंट कॉलेजों की फ़ीस कितनी होती है, हॉस्टल फ़ीस, हॉस्टल भी है यहाँ पर और हॉस्टल फ़ीस भी ज़्यादा नहीं है। कोर्स के क्या फ़ायदे हैं, तो आईटीआई में अध्यापक बन सकते हैं। उसके बाद आपकी स्किल्स इतनी डेवलप हो जाएगी कि आप आईटीआई लेवल का कोई भी एग्ज़ाम हिट कर सकते हैं या मतलब कोई भी एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आप समझ लीजिए कि कौन सी साइड है, कौन सी साइड है जहाँ से आप इसको ऑनलाइन करेंगे। तो चलिए ऑनलाइन साइट दिखा देते हैं और कॉलेज के बारे में बता देते हैं। गूगल क्रोम पर जाएंगे तो यहाँ पर सर्च करेंगे निम्मी ऑनलाइन, निमी ऑनलाइन, ठीक है। इसको मैं बदल लेता हूँ, ये मेरा हिंदी में है, ठीक है, एन आई, एक मिनट, चूँकि मैंने इससे पहले सर्च कर रखा है तो इसीलिए ये आ रहा है। देखो CITS online admission website, ये भी डाल के आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद देखो मैंने पहली वाली वेबसाइट सर्च कर ली और ये यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। CITS 2014 candidate registration will be open पंद्रह छः, अब दो और दिन बढ़ गए मैंने, ठीक है, दो दिन और बढ़ गए हैं, मतलब पंद्रह छः तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। CITS admission schedule जो है दोबारा रिवाइज किया गया है, ये उसकी साइट है। यहाँ से देखो आप फॉर्म भर सकते हैं। पेपर कब होगा, तो पेपर के बारे में भी जो एडमिट कार्ड है वो जल्दी आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपकी मेल और आपके फ़ोन नंबर पर उसका मैसेज आ जाता है, ठीक है। यहाँ से आप इसको ऑनलाइन कर सकते हैं। देखो रजिस्ट्रेशन यहाँ से होगा, क्लिक करिए तो रजिस्ट्रेशन आपका होने लगेगा। लॉगिन करिए, mail ID, user ID, password बना लीजिए। नया रजिस्ट्रेशन करना है, देखो रजिस्ट्रेशन नया करना है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, फ़ोन से भी इस फार्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो ये कहना था। और कैसे भरेंगे अब इसके बारे में देखो एक चीज़ और बता देता हूँ कि कौन कौन से कॉलेज कॉलेज चुनने होते हैं ना इसको फार्म भरते समय, तो कॉलेज कौन कौन से हैं, तो देखो मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ total government C I T S in India, उत्तर प्रदेश में तो एक ही है जो पूर्णतः गवर्नमेंट है। देखो थर्टी टू मतलब थर्टी टू, अब इनका CITS के जो कॉलेज मतलब कॉलेज होते हैं या कैंपस होते हैं, उनका नाम बदल दिया गया है। नाम बदलने में तो हमारी उत्तर प्रदेश सरकार है ही, नाम बदले जा रहे हैं सभी चीज़ के, तो एन एस टी आई कर दिया गया है, नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो आप कर सकते हैं, यहाँ इस पर क्लिक करेंगे तो शायद, हाँ। और एक बात और, जो बोर्ड आपको आईटीआई कराता है वही बोर्ड CITS कराता है, ठीक है। इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, फार्म भरने की फ़ीस क्या है, ये सब बातें, और कौन कौन सी ट्रेड है। देखो हाँ, ये देखो पचहत्तर परसेंट क्वेश्चन जो है किस चीज़ के होंगे, मैंने वो दोबारा बता दे रहा हूँ। पचहत्तर क्वेश्चन जो होंगे, पचहत्तर परसेंट क्वेश्चन किसके होंगे, ITI level related to trade, और जो पच्चीस क्वेश्चन होंगे वो रीजनिंग के और मैथ के होंगे, लॉजिक नंबर एंड रीजनिंग के होंगे, ठीक है। फ़ीस कितनी होगी, तो देखो फ़ीस, एडमिशन फ़ीस सौ रुपये होगी, प्राइवेट कॉलेज में भी सौ रुपये फ़ीस होगी। और लाइब्रेरी डिपॉजिट कितना करना पड़ेगा, टोटल फ़ीस पाँच सौ सत्तर है, ठीक है। प्राइवेट कॉलेज में इतनी है, प्राइवेट कॉलेज में और बाकी फ़ीस ली जाती है। The fees structure of state government and private I T O T, जो प्राइवेट होते हैं उनका नाम I T O T होता है, ठीक है। कब से कब तक क्या क्या रहेगा ये आप जाके डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ हैं ये देख लो, ये इतनी जगह पे है, देखो चालीस विजयवाड़ा में है, उत्तर प्रदेश में कहाँ है। मेरी मेरी वीडियो ज़्यादातर उत्तर प्रदेश के लोग या फिर बिहार के लोग देखते हैं, तो उत्तर प्रदेश में है कानपुर, ठीक है। पूरी तरह से गवर्नमेंटेड की अगर बात करें, इतनी सारी ट्रेडें हैं, ये जो ट्रेड दिख रही हैं यहाँ पर, तो अगर आपको सी टी आई में CITS में एडमिशन लेना है तो आप ले सकते हैं, ठीक है। हाँ, मैं आपको लिस्ट की बात कर रहा था, देखो यहाँ लिस्ट है, लिस्ट से देख लेते हैं, ठीक है। देखो यहाँ से दिखाने लग जाएगा। देखो बिहार में पटना में है N S T I, W इसलिए लिखा है कि इसमें वुमेन्स के लिए ये है, वुमेन्स और जेंट्स भी उसमें पढ़ते हैं, तो ठीक है। गोवा, विजयवाड़ा, बड़ोदरा, पानीपत, शिमला, जम्मू, जमशेदपुर, बेंगलुरु, बेंगलुरु, कालीकट, तिरुवनंतपुरम, इंदौर, मुंबई, मुंबई, भुवनेश्वर, लुधियाना, जोधपुर, जयपुर, तुर्ची, चेन्नई। सबसे ज़्यादा अच्छा कैंपस की अगर बात करें और सबसे ज़्यादा कहीं सिखाया जाता है तो वो चेन्नई कैंपस में सिखाया जाता है। पर दिक्कत ये है कि उत्तर प्रदेश, बिहार मतलब हिंदी भाषी राज्य के बच्चे यहाँ पर जाने के बाद परेशानी महसूस करते हैं। एक तो मौसम वहाँ का अलग है और दूसरा वहाँ की भाषा समझ में नहीं आती है। हालांकि क्लासेस वहाँ पे अंग्रेजी में होती हैं, तो अगर आपका अंग्रेजी ठीक ठाक है तो आप जाके वहाँ पर कर सकते हैं। और वहाँ मतलब इतना ज़्यादा बता दिया जाता है। देखो आईटीआई में क्या सिखाया जाता है ये तो सभी को पता है कि आईटीआई में आपसे कोई मशीन नहीं चलवाई जाएगी, कोई कुछ नहीं कराया जाएगा, क्योंकि डर रहता है। लेकिन वहाँ पर वो इतने साउथ के लोग तो वैसे ही पढ़ने में बहुत आगे होते हैं, उनके साथ रहने से ही आप सफल हो जाते हैं। तो मतलब ये लगा लीजिए कि बहुत ज़बरदस्त कैंपस है वहाँ का और सिखाने वाले भी बहुत ज़बरदस्त हैं। उत्तर प्रदेश में एन एस टी I Allahabad में है, नोएडा में है और कानपुर में है, ठीक है। उत्तराखंड में देहरादून में है। तो मैंने तो कानपुर से किया था। अगर आपको और भी CITS से संबंधित जानकारी लेनी है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। बाकी इसी प्रकार की और वीडियो को लेकर मिलता रहूँगा। कैसी लगी ये वीडियो ज़रूर बताएं। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए मिलते रहेंगे। देखते रहिए चैनल Bajrangi lal uppcl। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।